संसद में केंद्र सरकार ने कुछ ऐसा जवाब दिया कि सुनने वाले हैरान रहे गए सरकार ने संसद में बताया कि देश के 209 जिले ऐसे हैं जा लोग ऐसा पानी पी रहे हैं जिसमें खतना केमिकल और मेटल गुले हुए हैं ऐसे मेटल जो इनसान को कैंसर जैसी बीमारियों का शिकार बना सकते हैं। या दूसरा कोई भी काम करना काफी नहीं है। गंभीर से गंभीर बीमारियां इनसान को केवल पानी पीने की बज़से चपेट में ले सकती हैं। तंदरुस्त रहने के लिए दूद, फल और हरी सबजियां खाने के बावजूद इन 209 जिलों में लोग कैंसर तक के शिकार हो सकते हैं। दुनिया का हर डॉक्टर फिट रहने के लिए 5 लीटर पानी रोजाना पीने की सलाह देता है। लेकिन 5 लीटर पानी के साथ इन 209 जिलों के लोग कितने मेटल शरीर में पहुँचा सकते हैं। इसका अंदाजा भी लगाना आसान नहीं है। बिना पानी के जीवन की कलपना भी मुम्किन नहीं है। लेकिन सरकार का संसद में दिया जवाब साफ करता है कि 209 जिलों में जल ही जीवन छीनने वाला साबित हो सकता है। क्योंकि सरकार ने बाकाइदा ये बताया कि दूशित पानी में कौन कौन से मेटल मिले हैं और ये सबी कैसे केमिकल हैं जो इनसान को गंभी रुप से बिमार कर सकते हैं सबसे पहला केमिकल है आरसेनिक 25 राज्यों और केंडर शासित प्रदेशों के 209 जिलों में अंडर ग्राउंड वाटर यानि जमीन के नीचे के पानी में आरसेनिक मिला है 18 राज्यों के 152 जिलों में ग्राउंड वाटर में यूरेनियम मिलने की जानकारी सामने आई है ये सबी वो chemical हैं जो ताय मानक से कहीं जादा मात्रा में पानी में पाए गए हैं लेड यानी सीमा 21 राज्यों के 176 जिलों में जमीन के अंदर के पानी में पाए गया है 39 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के 491 जिलों के underground water में लोहा पाया गया है वहीं लोहा जो घर बनाने में इस्तेमाल किया जाता है जिससे सरीय बनाया जाते हैं वो आइरन इन 491 जिलों के पानी में मिला है और ये सबी वो chemical बताय जा रहे हैं जो ताय मानकों से कहीं जादा मात्रा में पाए गया है ग्यारहा राज्यों के 29 जिलों में केडमियम पाया गया है जबकि 16 राज्यों के 62 जिले ऐसे हैं जहांके underground water में chromium जैसा metal मिलने की बात सामने आई है और ये सबी वो metal है जो इनसान को बीमार बनाने के लिए काफी है इन सबी chemical से कौन-कौन सी बीमारिया हो सकती है ये भी हम बताएंगे लेकिन जानना भी जरूरी है कि सरकार ने इसके लिए किसे जिम्मेदार बताया